आपने अक्सर महसूस किया होगा कि गर्मी के मौसम में आप छोटी-छोटी बातों पर इरिटेट हो जाते हैं और गुस्सा करने लगते हैं, लेकिन क्या आपको इसके पीछे की वजह पता है? दरअसल इसके पीछे भी एक साइंटिफिक रीजन है, वैज्ञानिक वजह है, जिसे आप जान जाएं तो शायद आप अपने गुस्से पर कुछ हद तक काबू कर सकते हैं। अमेरिका के एरिजोना रिसर्च सेंटर में एक रिसर्च हुई और वहां इस बात का खुलासा हुआ कि हाई टेम्परेचर के चलते लोग गुस्सा हो जाते हैं और सड़क पर गाड़ियों में अगर वो हों तो ज़्यादा हॉर्न बजाने लगते हैं। कई बार लोग गुस्से के चलते एक दूसरे से झगड़ने भी लगते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि गर्मी बढ़ने से चार फीसदी हिंसा और चौदह फीसदी सामूहिक हिंसा में बढ़ोतरी देखी गई है। दरअसल गर्मी में इंसानों के शरीर का स्ट्रेस हार्मोन बढ़ने लगता है। स्ट्रेस हार्मोन को कॉर्टिसोल भी कहते हैं। ठंड में कॉर्टिसोल का लेवल काफी कम रहता है, लेकिन जैसे जैसे गर्मी का स्तर बढ़ता है, टेम्परेचर बढ़ता है, वैसे वैसे शरीर में कॉर्टिसोल का लेवल भी बढ़ने लगता है। फिर गर्मी का असर दिमाग पर पड़ने लगता है। रिसर्च के मुताबिक जब तापमान ज्यादा होता है तो हमारे दिल की धड़कनें तेजी से बढ़ने लग जाती हैं। इसके अलावा शरीर में टेस्टोस्टेरोन और मेटाबॉलिक रिएक्शन भी बढ़ जाता है, जिसके चलते नर्वस सिस्टम की जो प्रक्रिया है वो तेज होने लगती है और हमें गुस्सा भी आने लगता है। तो इस गुस्से को कंट्रोल में रखने के लिए आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें और आपको मदद मिल सकती है। जैसे सुबह शुरुआत आप करें अपने मनपसंद गाने को सुनने से लेकर, मोबाइल फ़ोन का कम इस्तेमाल करें, स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी कम पिएं, मसालेदार और ज़्यादा हैवी खाना जो है वो आप अवॉइड करें, तो आप कुछ हद तक अपने गुस्से को कंट्रोल कर सकते हैं। और इस दौरान आप अपनी मनपसंद जगहों पर रहकर जहां पर टेम्परेचर थोड़ा ठंडा हो अपने गुस्से को काबू में कर सकते हैं।